नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपके स्वागत है। आज मैं बात करने वाला हूं ईपीएफ के केवाईसी पोर्टल में अगर आपके पास बैंक के ऑप्शन नहीं आ रहा है तो बैंक के ऑप्शन कैसे लाना है। जब तक आपके पास बैंक के ऑप्शन नहीं आएगा पैसे विड्रॉल नहीं कर सकते हो। मैंने अभी आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा, वीडियो को कंप्लीट देखते जाइए तभी जाके आपको पता चलेगा। उससे पहले आप लोगों को और एक चीज ध्यान रखना है, Bank KYC करने के टाइम में जो भी प्रॉब्लम आएगा वो मैंने वीडियो के लास्ट में बताऊंगा, वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद ही जाके आपको पता चलेगा। चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं।
आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने अकाउंट ओपन कर लिया। अकाउंट ओपन करके पहले मैंने आप लोगों को दिखाता हूँ। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर लेटर में क्लिक कर देना है। लेटर में क्लिक करने के बाद मैनेज पे जाना है। मैनेज पे जाने के बाद आपको केवाईसी में जाना है। केवाईसी में जाने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो केवाईसी करने का ऑप्शन ओपन हो गया। जब तक आपके पास बैंक के ऑप्शन नहीं आएगा तब तक आप बैंक के केवाईसी नहीं कर सकते हो। उसके लिए क्या करना है, पहले स्टार्टिंग से आप लोग देख लीजिए तभी जाके आपको पता चले।
अब मैंने आप लोगों को स्टार्टिंग से करके एक एक चीज बता देता हूँ, वीडियो को कंप्लीट देख लीजिए। उसके बाद क्या करना है, आपको यहाँ पर फायरफॉक्स दिखाई दे रहा है, फायरफॉक्स ऐप को ओपन करना है। अगर आपके पास नहीं है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर जाके आपको क्या करना है, डाउनलोड कर लेना है। मैंने यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ, मोबाइल से भी कर सकते हो, लैपटॉप कंप्यूटर आपके पास जो भी है आप कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पर सर्च करना है E P F O E K Y C, आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, यही आपको टाइप करना है। उसके बाद क्या करना है, आपको सर्च बार में क्लिक कर देना है। सर्च बार में क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है E K Y C portal E P F O, इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद हमारे पास नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हो ऐसे वाले पेज आपके पास ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है लिंक यूएन आधार, इसी के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। लिंक UAN आधार, इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, अपने यूएन नंबर यहाँ पर डाल देना है। यूएन नंबर डालने के बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है जनरेट ओटीपी, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो मोबाइल नंबर आ जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, दोबारा जनरेट ओटीपी, इसके ऊपर दोबारा आपको क्लिक करना है। ध्यान रखना है, एक बार क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल नंबर यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद क्या करना है, आपको दोबारा जनरेट ओटीपी, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर बहुत सारे बंदे घबरा जाता है, आगे क्या करना है, ओटीपी नहीं आता है, तो आपको क्या करना है, दोबारा इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे देख सकते हो OTP send successfully register mobile number, आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे ओटीपी आ जाएगा। अपने रजिस्टर मोबाइल नंबर पे जो ओटीपी आएगा आपको क्या करना है, इसके ऊपर ओटीपी डाल देना है। आप यहाँ पे देख सकते हो ओटीपी डालने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर डायरेक्ट अपने आधार नंबर यहाँ पर डाल देना है। आधार नंबर डालने के बाद आपको क्या करना है, इसी के ऊपर रहने देना है, इसके ऊपर क्लिक नहीं करना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, बायोमेट्रिक के द्वारा अपने केवाईसी यहाँ पर सबमिट करना है। आपको ध्यान रखना है, यहाँ पर वेरीफाई कराने के लिए आपके पास ओटीपी आएगा, आपको क्या करना है, ओटीपी से ही आपको करना है। तो आपको क्या करना है, इसके ऊपर रहने देना है। ईमेल पे नहीं तो अपने रजिस्टर मोबाइल नंबर पे आपके पास ओटीपी आएगा। अगर आप इसके ऊपर क्लिक कर दे तो बायोमेट्रिक के द्वारा आपको यहाँ पर केवाईसी कंप्लीट करना है। मैंने यहाँ पर इसके ऊपर रहने देता हूँ। उसके बाद क्या करना है, ये जो कैप्चर दिखाई दे रही है वाले कैप्चर को इस पर डाल देना है। मैंने यहाँ पर कैप्चर फिल कर देता हूँ।
अब यहाँ पे देख सकते हो मैंने कैप्चर फिल कर दिया। अगर आपको ये वाले कैप्चर समझ में नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना है, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे देख सकते हो कैप्चर चेंज हो रहा है। यहाँ पर कैप्चर डालने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर सबमिट दिखाई दे रहा है, सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है।
सबमिट में क्लिक करने के बाद आपके पास नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। नेक्स्ट पेज में आपको यहाँ पर दिखाई देगा अपने यूएन नंबर और अपने आधार नंबर आपको यहाँ पर चेक कर लेना है। UAN number plus Aadhaar number यहाँ पर आपको सही से चेक कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है प्रोसीड फॉर वेरिफिकेशन, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। प्रोसीड फॉर वेरिफिकेशन, इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो नेक्स्ट पेज आपके पास ओपन हो जाएगा। यहाँ पर ऊपर आपको दिखाई देगा अपने आधार के लास्ट फोर डिजिट। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर छोटा सा बॉक्स दिखाई दे रहा है, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद और भी कुछ नहीं करना है। अगर आप मैसेज के थ्रू ओटीपी पाने चाहते हो आपको क्या करना है, मैसेज के ऊपर क्लिक कर देना है। अगर आपको ईमेल के थ्रू अगर आप ओटीपी लेने चाहते हो तो आपको क्या करना है, ईमेल के ऊपर क्लिक कर देना है। मैंने यहाँ पर एसएमएस के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद आपको क्या करना है, जनरेट ओटीपी, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद एसएमएस के थ्रू आपके पास ओटीपी आएगा। अपने ओटीपी क्या करना है, इसके ऊपर डाल देना है। अपने रजिस्टर मोबाइल नंबर पे ही ओटीपी आएगा, आपको ध्यान रखना है। मैं यहाँ पर ओटीपी डाल देता हूँ पहले। अब मेरे पास आ गया ओटीपी, मैंने यहाँ पर ओटीपी डाल दिया। ओटीपी डालने के बाद आपको क्या करना है, नीचे वेरीफाई ओटीपी, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। वेरीफाई ओटीपी के ऊपर क्लिक करने के बाद फिर से आपको थोड़ा सा वेट करना है। उसके बाद आपके पास नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। नेक्स्ट पेज ओपन होने के बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है सक्सेसफुल। सक्सेसफुल होने के बाद आपको यहाँ पर अपने डिटेल्स दिखाई देगा। आधार नंबर आपको यहाँ पर दिखाई देगा, यूएन नंबर आपको दिखाई देगा, नीचे यहाँ पर सक्सेसफुल डेट के साथ आपको यहाँ पर डिटेल्स में बिल्कुल दिखाई देगा। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको बैक जाना है। बैक जाने के बाद आपको कैसे ट्रैक करना है वो भी मैंने आप लोगों को बता देता हूँ। मैं यहाँ से बैक जा रहा हूँ।
अब यहाँ पे देख सकते हो मैंने बैक आ गया। मैंने यहाँ पर क्लिक किया था लिंक यूएन आधार। हमें क्या करना है अभी ट्रैक करने के लिए आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है ट्रैक ई के वाई सी, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, अपने यूएन नंबर यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद ये जो कैप्चर दिखाई दे रही है ये वाले कैप्चर को इस पर डाल देना है। मैं पहले यूएन नंबर और कैप्चर डाल लेता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है ट्रैक ई के वाई सी, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो पूरे डिटेल्स आपको यहाँ पर दिखाई देगा। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई देगा अपने डिटेल्स यहाँ पर वेरीफाई हो चुका है। अपने आधार कार्ड के डिटेल्स आपको यहाँ पर फोर डिजिट दिखाई देगा। उसके बाद अपने यूएन नंबर के फोर डिजिट आपको यहाँ पर दिखाई देगा। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हो हैज बीन सक्सेसफुल वेरीफाई, आपको भी ऐसे ही दिखाई देगा।
अब मैं यहाँ से बैक जा रहा हूँ। बैक जाके आपको UAN Account ओपन करके दिखाता हूँ हमारे केवाईसी वेरीफाई हुआ है या नहीं हुआ है।
अब यहाँ पे देख सकते हो मैंने अकाउंट ओपन कर लिया। अकाउंट ओपन करने के बाद यहाँ पर कोई भी केवाईसी नहीं दिखाई दे रहा है। मैंने जो अभी अपडेट किया है, अपडेट के ऑप्शन यहाँ पर नहीं दिखाई दे रहा है, मतलब पेंडिंग में अभी नहीं दिखाई दे रहा है। और ऊपर अभी बैंक के भी ऑप्शन नहीं आया। जब तक बैंक के ऑप्शन नहीं आएगा आप बैंक के केवाईसी नहीं कर सकते हो। आप यहाँ पे देख सकते हो बैंक के केवाईसी नहीं आया।
तुरंत अकाउंट ओपन करने के बाद हमें यहाँ पर बैंक के ना ऑप्शन दिखाई दे रहा था ना, हमने जो केवाईसी किया है आधार कार्ड KYC, आधार कार्ड केवाईसी भी पेंडिंग में नहीं दिखाई दे रहा था। अब 24 घंटे बाद मैंने अभी आप लोगों को ओपन करके दिखाता हूँ।
अब यहाँ पे देख सकते हो मैंने दो बार अकाउंट ओपन कर लिया। उसके बाद लेटर में क्लिक कर देता हूँ। लेटर में क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो हमारे आधार कार्ड वेरीफाई हो चुका है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर मैनेज पे जाना है। मैनेज पे जाने के बाद केवाईसी में जाना है। केवाईसी में जाने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो हमारे बैंक के ऑप्शन आ चुका है। बैंक के ऑप्शन आने के बाद आपको क्या करना है, बैंक के केवाईसी कैसे किया जाता है, इस वाले वीडियो जैसे खत्म होगा आपको एक वीडियो मिल जाएगा, उस वाले वीडियो को देख के आप अपने बैंक के केवाईसी कर लेना है।
अब मैं आप लोगों को बता देता हूँ ये चीज़ करने के लिए कितना दिन टाइम लगा और क्या परेशानी उठाने पड़ा। ये जो अकाउंट है बहुत पुराना अकाउंट है, क्योंकि 10-12 साल पुराना एम्प्लॉय है, 10-12 साल पुराने अकाउंट है। उस टाइम आधार कार्ड नहीं हुआ करता था। आधार कार्ड जब तक नहीं था कोई दिक्कत नहीं था। जब तक आधार कार्ड आ गया हमें क्या करना है, आधार कार्ड अपडेट करना है। अपने UAN Account में जब तक आधार कार्ड नहीं अपडेट करते हो अपने इंटरेस्ट भी नहीं आएगा। इस चीज को भी आप लोगों को ध्यान रखना है। और इसमें जो मोबाइल नंबर था, मोबाइल नंबर भी बंद हो चुका था। दूसरे का पास मोबाइल नंबर एक्टिव होने के बाद उससे ओटीपी लिया। ओटीपी लेने के बाद यूएन नंबर पे मोबाइल नंबर चेंज किया। उसके बाद क्या किया, आधार कार्ड में भी मोबाइल नंबर चेंज किया। जब तक आप अपने मोबाइल नंबर सही नहीं कर लेते हो आप नहीं कर सकते हो। आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर है अपने UAN Account में भी सेम मोबाइल नंबर होना चाहिए। जब तक सेम मोबाइल नंबर नहीं होगा आप नहीं कर सकते हो, क्योंकि मेरे को भी बहुत दिन झेलने पड़ा तभी जाके ये काम कंप्लीट हुआ है, नहीं तो नहीं हो सकता था। जब तक ओटीपी नहीं आएगा आप ऑनलाइन नहीं कर सकते हो। अगर आप मोबाइल नंबर चेंज करना चाहते हो तो आपको क्या करना है, अपने कंपनी को बोल के आपको करने पड़ेगा, नहीं तो नहीं कर सकते हो। अगर आप आधार कार्ड के केवाईसी इसी तरीके से करते हो, आपके जो केवाईसी है वो एम्प्लॉयर के पास नहीं जाता है, मतलब आपके कंपनी के पास नहीं जाता है, डायरेक्ट पीएफ ऑफिस में जाता है, चौबीस घंटे से पहले ही हो जाता है। दोस्तों ये था छोटा जानकारी। इस जानकारी को अगर आपको अच्छा लगा तो एक लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए, जैसे मैं नेक्स्ट वीडियो डालूंगा आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।